हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का competition Community में। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन Community पर जो सीरीज चला रहे हैं, जिसमें हम लोग नेशनल और छत्तीसगढ़ के इश्यूज पर डिस्कस करते हैं, तो आज हम लोग छत्तीसगढ़ के इश्यूज के तीसरे वीक का जो टॉपिक था वो था छत्तीसगढ़ में कुपोषण की समस्या और सरकार के प्रयास, यानी कि malnutrition in Chhattisgarh and the efforts of the government. इस टॉपिक जो कि पिछले हफ्ते इसको क्रिएट किया गया था, आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छा लेख भी लिखा है, उसको हम लोग यहाँ पर एनालाइज करेंगे कि इस टॉपिक का सही प्रॉपर वे में किस तरह से फ्रेम करके एक सटीक उत्तर लिख सकते हैं, इसको हम लोग एनालाइज करेंगे। इसके अलावा जो नेशनल इश्यूज पर जो आपको टॉपिक दिया गया था फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी से रिलेटेड, उसका एनालिसिस वाला वीडियो कल आकाश सर की तरफ से डील किया जा चुका है, यूट्यूब पे आप लोगों के लिए अवेलेबल है, तो उसे भी जाकर वहां पर देख सकते हो। आज हम लोग इस टॉपिक को एनालाइज करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से एक बात बोलना चाहता हूँ। एक्चुअली ना मुझे मैं पता नहीं था कि सच में हमारे साथ मतलब इतने टैलेंटेड लोग जुड़े हुए हैं। कैसे? कल जब मैं पूरा एसे आप लोगों का पढ़ रहा था तो उसमें से कुछ लोगों ने इतना गजब का लेख लिखा है ना, इतना सराहनीय लेख लिखा है ना कि मन करता है उसको बार-बार पढ़ने का। और अगर आप सच में सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हो ना, सच में अगर एग्जाम निकालना चाहते हो ना, तो आप इनके लेख को एक बार जाकर पढ़ो। अगर लेख अच्छा लगता है तो उनके लेख पर कमेंट करो या फिर आप भी लिखने का प्रयास करो। तो एक बार इनके लेख को जाकर आप लोग जरूर पढ़िएगा। इन लोगों ने बहुत अच्छा लेख लिखा है। इन लोगों का नाम भी मैं आप लोगों को कल बताया भी था। आ, राहुल हैं, जयप्रकाश हैं, इसके अलावा रिया वर्मा हैं, इसके अलावा मधुलिका हैं। इन लोगों ने बहुत अच्छा लेख लिखा है, एक बार आप लोग वहां जाकर जरूर पढ़िएगा, ठीक है। तो हम लोग बात कर रहे थे कि डिस्कशन Community पे जो हम लोगों ने तीसरे हफ्ते का टॉपिक क्रिएट किया था, तो इस टॉपिक को आज हम लोग यहाँ पर एनालाइज करते हैं। तो जैसे मैं आप लोगों को बार बार भी बोलता हूँ कि अगर किसी टॉपिक पर आप आंसर राइटिंग कर रहे हो तो सबसे पहले एक से दो मिनट का वक्त दो और इस क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ो। क्वेश्चंस को समझना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जब तक आप सही तरीके से क्वेश्चंस नहीं पढ़ोगे आप एक बेहतर आंसर राइटिंग नहीं कर सकते, और जब तक आप क्वेश्चंस को सही तरीके से नहीं समझोगे एक सही वे में आप आंसर राइटिंग नहीं कर सकते। तो सबसे पहले आप क्वेश्चंस को समझिए, और क्वेश्चंस को समझने के बाद आप रफ पेज में एक या दो मिनट तक आप उसको एक अच्छे तरीके से फ्रेम कर लीजिए कि आपको क्या-क्या लिखना है और कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पर कवर करना है, क्वेश्चन की किस प्रकार से डिमांड है। आप इस चीज़ को समझो, उसके बाद ही लिखना स्टार्ट करोगे। जब तक आप इसको समझोगे नहीं ना, जब लिखना स्टार्ट करोगे ना तो पूरे रास्ते से भटकते जाओगे और कहाँ जाओगे अदरक की तरह निकलते हुए ये आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा है तो सिंपल एक तरीका मैं आप लोग को बताया था कि क्वेश्चन को तोड़ दो। अगर ये क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा है तो आप इसको दो तरीके से तोड़ सकते हो। छत्तीसगढ़ में कुपोषण की समस्या, आप इसको एक अलग कर दो, और इसके अलावा सरकार के प्रयास। अब ये हो गया सिंपल, आपको चीजें समझ आ रही है कि हमको यहाँ पर क्या बताना है कि छत्तीसगढ़ में कुपोषण की समस्या किस प्रकार से है और सरकार के प्रयास किस प्रकार से हैं।
इसी पर पूरा आधारित होगा हमारा आज का ये डिस्कशन। और पूरा सबसे पहले जैसे मैंने बताया ना कि फ्रेमिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो उसके बाद जब आप क्वेश्चंस को वहां पर पूरी तरह से समझ गए कि क्वेश्चन आपसे क्या पूछना चाहते हैं, तो इसको फ्रेम करो। फ्रेम कैसे करोगे? देखिए, सबका तरीका अलग-अलग हो सकता है फ्रेम करने का, इसमें कुछ और ऐड किया जा सकता है अगर वो बेहतर हो तो, अगर आपकी सोच के हिसाब से अगर वो बेहतर हो तो आप बिल्कुल ऐड कर सकते हो। ये मेरा तरीका है, मैंने इसे तीन तरीके से फ्रेम किया है। इसमें सबसे पहले पार्ट में हमने रखा इंट्रोडक्शन, उसके बाद मिडिल स्ट्रक्चर और उसके बाद कंक्लूजन। ठीक है, इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन हमारा बहुत अट्रैक्टिव होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि शुरू यहां से हो रहा है, खत्म यहां से हो रहा है। तो जो आपका कॉपी चेक करते रहेगा वो आपका इंट्रोडक्शन से शुरू करेगा और कंक्लूजन पे खत्म करेगा। तो इसीलिए हमेशा ये बहुत अट्रैक्टिव होना चाहिए, इसमें फैक्ट्स यूज होने चाहिए और अच्छे-अच्छे कोट भी यहाँ पर इस्तेमाल आप लोग कर सकते हो। ठीक है, और मिडिल स्ट्रक्चर में जो है बाकी चीज़ें आएंगी ही। तो तीनों को हम एक एक करके यहाँ पर समझेंगे कि इस टॉपिक में हम तीनों में क्या-क्या चीज़ें ऐड कर सकते हैं या फिर किस तरह से इसे लिखा जा सकता है। ठीक, सबसे पहली बात इंट्रोडक्शन की। इंट्रोडक्शन में आप यहाँ पर दो चीज़ें लिखोगे। सबसे पहली चीज़ क्या होगा इंट्रोडक्शन में, इस टॉपिक को पढ़िए, छत्तीसगढ़ में कुपोषण की समस्या और सरकार के प्रयास। हम इस टॉपिक को क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि ये टॉपिक हाल ही में रिसेंट में बहुत में न्यूज़ में रहा। छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा कुछ कुछ इनिशिएटिव लेकर आया गया छत्तीसगढ़ सरकार की तरफ से, ताकि कुपोषण की समस्या को खत्म किया जा सके, इसलिए न्यूज़ में है। तो इंट्रोडक्शन में आप कुछ यहाँ पर सबसे पहले एक सरप्राइजिंग रिपोर्ट या फिर रिसेंट रिपोर्ट भी आप इसे कह सकते हो, इंट्रोडक्शन के पहले पार्ट में आप रखो। तो इसमें हम लोग क्या ऐड कर सकते हैं, हाल ही में एक रिसेंट रिपोर्ट आप लोग ध्यान से अगर जैसे पढ़ते चलोगे ना, हमेशा रेगुलर रहोगे तो आप लोग इस रिपोर्ट को आप लोग समझ जाओगे। जैसे इस महीने का जो मैगजीन आ रहा है ना हमारा, उस मैगजीन में हम मैंने भी कुपोषण की समस्या पर एक लेख लिखा है, यानी कि पूरा प्रॉपर लेख नहीं है, वो सिर्फ डायनेमिक पार्ट को कवर किया हुआ है। तो वहां से आप इस रिपोर्ट को उठा सकते हो। एक रिपोर्ट रिलीज हुआ हाल ही में, इस रिपोर्ट को रिलीज किया है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। इसके अलावा इसमें Indian Council of Medical Research, ये दोनों ने संयुक्त रूप से एक रिपोर्ट रिलीज किया। हाल ही में सितंबर में ही आपका ये रिपोर्ट आया। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि पूरे भारत में हर साल जीरो से पाँच वर्ष के जो उम्र के बच्चे होते हैं, इन बच्चों में वन पॉइंट ज़ीरो फोर मिलियन बच्चों की मौत होती है। पूरे भारत में जीरो से लेकर पाँच वर्ष तक के उम्र के बच्चों में हर वर्ष 1.04 मिलियन बच्चों की मौत हो जाती है, जिसमें से दो तिहाई, यानी कि अगर आप इसे परसेंट में निकाल लो तो लगभग 66% के आसपास में आएगा, इतने बच्चों की मौत जो है सिर्फ कुपोषण से होती है। समझ रहे हो बात को? अब यहाँ पर समझोगी आप तो यहाँ पर नेशनल सिचुएशन बता रहे हो, नेशनल रिपोर्ट बता रहे हो, इसमें छत्तीसगढ़ का क्या लेना देना है? तो छत्तीसगढ़ का लेना देना है, क्योंकि ये जो दो तिहाई मौतें होती है ना, इन दो तिहाई मौतों में अगर हम टॉप स्टेट्स की बात करें ना, तो उसमें से एक आपका छत्तीसगढ़ भी है। ठीक है, टॉप स्टेट्स की अगर हम बात कर लें तो और इसमें कौन-कौन सा राज्य आता है? बिहार आता है, यूपी आता है, झारखंड आता है, इसके अलावा आपका उड़ीसा आता है और इसके अलावा आपका छत्तीसगढ़ भी आता है।
तो इस रिपोर्ट को आप लोग यहाँ पर इंट्रोडक्शन में मेंशन कर सकते हो, क्योंकि ये रिसेंट का रिपोर्ट है। किसका रिपोर्ट था? जैसे मैंने पहले भी बताया, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार, और इसके अलावा Indian Council of Medical Research, इन दोनों ने मिलकर एक रिपोर्ट रिलीज किया था। इसके अनुसार बताया गया कि भारत में जीरो से लेकर जो पाँच वर्ष तक के उम्र के बच्चे होते हैं, हर साल भारत में लगभग वन पॉइंट ज़ीरो फोर मिलियन बच्चों की मौत हो जाती है, जिसमें से दो तिहाई कारण होता है कुपोषण, और ये है टॉप के स्टेट्स। तो इस रिपोर्ट को आप लोग वहां पर इंट्रोडक्शन में इंट्रोड्यूस कर सकते हो, तो ये बहुत इफेक्टिव होगा। ठीक, अब जैसे ही एक रिपोर्ट बता दिए आपने इंट्रोडक्शन में, दूसरे पार्ट में आप इसका जो है परिभाषा लिखो। परिभाषा का मतलब कुपोषण की परिभाषा आपको यहाँ लिखना है। कुपोषण की परिभाषा हर कोई लिख सकता है, लेकिन आपको यहाँ पर कुपोषण की परिभाषा किस तरह से लिखना है। कुपोषण की परिभाषा आप यहाँ पर किसी इंस्टीट्यूशंस के अकॉर्डिंग लिखो। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कुपोषण के बारे में क्या कहता है, यूनिसेफ यानी कि United Nation International Children's Emergency Fund कुपोषण पर क्या कहता है, उसके अकॉर्डिंग जब आप परिभाषा लिखते हो और उस चीज को वहां पर डैश करके मेंशन करते हो कि ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग है या फिर ये यूनिसेफ के अकॉर्डिंग है, तो बहुत अट्रैक्टिव लगेगा। ठीक है, और इसके अलावा एक चीज मैं बताता हूं कि यूनिसेफ और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कुपोषण को तीन कैटेगरी यानी कि तीन की फीचर्स में डिवाइड करके रखा है। सबसे पहला है यहां पर की फीचर्स नाटापन, जिसको हम लोग स्टनिंग कहते हैं। दूसरा है निर्बलता, जिसको हम लोग वेस्टिंग कहते हैं, और तीसरा है कम वजन यानी कि अंडरवेट। ये तीन तरीके से डिफाइन करके रखा है यूनिसेफ और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कुपोषण को। तो एक एक लाइन में आप इसका भी वहां पर डेफिनेशन लिख सकते हो कि कुपोषण के कितने की फीचर्स हैं और किसके अकॉर्डिंग है। तो ये आपका पूरा इंट्रोडक्शन वाला पार्ट यहां पर बहुत अट्रैक्टिव बन जाएगा। एक बात और, इंट्रोडक्शन शुरू करने से पहले आपको एक सुंदर सा कोट यूज करना है। ठीक है, कोट आपको गूगल में बहुत सारे मिल जाएंगे, आप वहां पर जाइए। और कोट का मतलब ये नहीं है कि आप लोगों ने सात आठ लाइन में कविता लिख डाला, क्योंकि जब मैं पढ़ रहा था तो किसी ने जो है मानकर चलो छः से सात लाइन में उसने कविता लिखा था। तो भाई साढ़े सात सौ वर्ड में अगर आप सौ से डेढ़ सौ वर्ड में कविता ही लिख दे रहे हो तो ये चीज़ भी सही नहीं है ना, वहीं पर आपके मार्क्स पूरे कट जाएंगे। तो इसीलिए कोट कहावत कहने का मतलब है एक से दो लाइन में आप इसको वहाँ पर प्रयास कर सकते हो। जैसे किसी ने यूज़ किया था, महात्मा गांधी का एक कोट लिखा था, it is health that is real wealth and not pieces of gold and silver. ये महात्मा गांधी का कोट था। कहने का मतलब ये है कि हेल्थ ही वास्तविक धन है, ना कि टुकड़ों में बटा हुआ सोना और चांदी। तो समझ रहे हो ना, इस तरह से आपको कोट यूज करना, किसी ने अमर्त्य सेन का भी कोट यूज किया है, तो इस तरह से आप वहां पर कोट जाकर यूज कर सकते हो। या फिर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या यूनिसेफ का कोई ऐसा ही स्टेटमेंट है तो आप बिल्कुल उसे अपने वहां पर कोट कर सकते हो इंट्रोडक्शन में। ठीक, तो ये हो गया हमारा इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन का आपका यहाँ पर दो पार्ट ध्यान में रखना, एक आप कोई रिसेंट या सरप्राइजिंग रिपोर्ट को ऐड करो जिसमें आप छत्तीसगढ़ को भी कवर कर रहे हो और साथ में देश को भी कवर कर रहे हो। दूसरा पार्ट में यहाँ पर आपको कुपोषण को परिभाषित करना है और किसी इंस्टीट्यूशन के अकॉर्डिंग तो ज़्यादा प्रभावशील होगा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और यूनिसेफ, ये दो मेन है जो कुपोषण पे काम करते रहते हैं और अलग-अलग रिपोर्ट्स रिलीज करते रहते हैं। तो यहाँ पर दो चीजें आपको ध्यान में रखना है, ठीक। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं मिडिल स्ट्रक्चर की तरफ। मिडिल स्ट्रक्चर में मेरे हिसाब से यहाँ पर चार पार्ट में मैंने इसको डिवाइड किया है, ठीक। ध्यान से सुनिएगा, मिडिल स्ट्रक्चर भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि सारी चीजों का जो व्याख्यान होता है ना आपको यही करना है। तो मिडिल स्ट्रक्चर आपका यहाँ पर किस प्रकार से होगा इस बात को समझिएगा। सबसे पहले पार्ट में आप यहाँ पर इंडिया और छत्तीसगढ़ के सिचुएशन को बताओ, ठीक है। अब यहाँ पर बोलोगे कि यहाँ पर इंडिया में क्यों ऐड करूं, क्योंकि देखो कुपोषण की समस्या है ना, तो जो भारत की स्थिति के हिसाब से छत्तीसगढ़ को कंपेयर करते चलोगे, यानी कि भारत के राज्यों में छत्तीसगढ़ की स्थिति क्या है उस तरह से आप कंपेयर करते चलोगे तो एक्चुअल मायने में आपको पता चलेगा कि छत्तीसगढ़ में कुपोषण की स्थिति हमारे देश में किस प्रकार से है, ठीक है। तो यहां पर आपको मिडिल स्ट्रक्चर में सबसे पहले बताना है कि इंडिया और छत्तीसगढ़ में माल न्यूट्रिशन की समस्या किस प्रकार से है। दूसरे चीज में यहां पर लिखोगे इफेक्ट्स, यानी कि प्रभाव। प्रभाव कैसे, माल न्यूट्रिशन से किस प्रकार से प्रभाव पड़ रहा है आज के जनरेशन पे या आने वाले जनरेशन पे किस प्रकार से प्रभाव पड़ेगा या पहले किस प्रकार से प्रभाव पड़ेगा, इस सारी चीज़ों को मैं ब्रीफ में डिस्कस करूंगा। बस जो सब हेडिंग है उसको समझ लो। सब हेडिंग कहने का मतलब ये नहीं कि आप वहां पर सब हेडिंग लिखने लगो, बिल्कुल नहीं, बस ये स्ट्रक्चर है और इसी स्ट्रक्चर पे धीरे धीरे आपको लिखते चलना है। अब पैरा में लिखिएगा, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं आप लोगों को कि सर सब हेडिंग लिखें कि नहीं लिखें। सब हेडिंग लिखने की जरूरत, ऐसे राइटिंग कर रहे हो तो सब हेडिंग लिखने की जरूरत मुझे नहीं लगता है। आप बस हर चीज़ का पैरा यूज़ करते जाइए। इसका लिखा इसको एक पैरा में लिखो, ये लिख रहे हो इसको अगले पैरा में लिखो, ये लिख रहे हो इसको अगले पैरा में लिखो, ये लिख रहे हो इसको अगले पैरा में लिखो। तो पैराग्राफ में आप लिख सकते हो। और कुछ जैसे इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स आ रहे हैं या इंपॉर्टेंट की फीचर्स आ रहे हैं तो आप उसको अंडरलाइन करते चलो। जैसे कि यहाँ पर मैंने बताया था ना, परिवार एवं स्वास्थ्य कल्याण मंत्रालय भारत सरकार, इसके अलावा Indian Council of Research, Indian Council of Medical Research, उसको अंडरलाइन करो। तो ये सब सारी चीज़ों को वहाँ पर अंडरलाइन कर सकते हो, लेकिन आप सब हेडिंग मत डालिएगा, ठीक है। बस यहाँ पर फ्रेमिंग के लिए मैं सब हेडिंग का इस्तेमाल कर रहा हूँ। इफेक्ट्स के बाद आप जब तीसरे पॉइंट पे लिखोगे तो यहाँ पर सरकार के प्रयास होना चाहिए। अब यहाँ पर सरकार के प्रयास में क्या क्या आ जाएंगे, आप इसे गवर्नमेंट की स्कीम्स भी कह सकते हो। नेशनल लेवल पे कौन से स्कीम्स चलाए जा रहे हैं कुपोषण को खत्म करने के लिए, और छत्तीसगढ़ लेवल पे यानी कि छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की तरफ से कौन से स्कीम्स चलाए जा रहे हैं, ये सारी चीज़ों को आपको यहाँ पर मेंशन करना है। और चौथी चीज़ में आप यहाँ पर क्या लिखोगे, चौथे चीज़ में आप लोग यहाँ पर लिखोगे रिक्वायरमेंट यानी कि आवश्यकता, ठीक है। रिक्वायरमेंट में मतलब कि आज के जनरेशन को आज के समय पर क्या ज़रूरत है, क्या आवश्यकता है जिसकी वजह से कुपोषण को खत्म किया जा सके। तो ये होगा आपका मिडिल स्ट्रक्चर चार पार्ट में, ठीक है। एक एक पार्ट को हम लोग समझते हैं कि इस एक एक पार्ट में क्या क्या चीज़ें आएंगी, ठीक। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर इंडिया और छत्तीसगढ़ के सिचुएशन को समझते हैं कि पूरे भारत में और भारत के साथ में छत्तीसगढ़ की स्थिति कुपोषण के मामले में किस प्रकार से है। ठीक है, तो सबसे पहले आप इस टॉपिक को लिखने के लिए सोचो इसमें क्या लिखोगे, कैसे बताओगे कि भारत की स्थिति किस प्रकार से है या छत्तीसगढ़ की स्थिति किस प्रकार से है। तो आपको अलग-अलग रिपोर्ट्स को स्टडी करना पड़ेगा। रिपोर्ट्स का स्टडी कहाँ से करोगे तो आप लोगों को करंट अफेयर से रेगुलर रहना पड़ेगा, तभी आपका डायनेमिक पार्ट कवर होगा, तभी आप बता सकते हो कि छत्तीसगढ़ में कुपोषण की जो प्रेजेंट सिचुएशन है वो किस प्रकार से है। सिंपल सा बात है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले जब आप इसमें लिखोगे कि इंडिया और छत्तीसगढ़ में सिचुएशन किस प्रकार से है, तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण रिपोर्ट के बारे में बता रहा हूँ। ये रिपोर्ट है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से रिपोर्ट रिलीज किया जाता है, हर साल रिलीज किया जाता है। इस रिपोर्ट का नाम है ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट। मेंशन कर लो, ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट। ये रिपोर्ट 2018 तक आ चुका है, 2019 का अभी आया नहीं है। तो ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट 2018 के अनुसार जो पूरे भारत में 2005 और 6 में कुपोषण की स्थिति थी वो आपका लगभग 48% था, जो कि कम होकर 2015 और 16 में ये जो आंकड़ा है आपका 38.4% पहुंच चुका है। और सरकार अभी यहाँ पर दावा कर रही है कि 2018 में ये कम होकर 31% पर पहुंच चुका है। ठीक, तो ये ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट 2018 जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से रिलीज की जाती है, इस हिसाब से आप यहाँ पर भारत की स्थिति बता सकते हो। अब यहाँ पर भारत की स्थिति तो आपने इस रिपोर्ट के हिसाब से बता दिया, ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट के हिसाब से। अब यहाँ पर छत्तीसगढ़ के आंकड़े अगर आप लोगों को मेंशन करना है तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण रिपोर्ट मैं बता रहा हूं, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे। ठीक है, रिसेंट में जो अभी नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का रिपोर्ट है वो उसका पार्ट फोर है, जिसको हम लोग नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फोर भी कहते हैं। अब इस रिपोर्ट के अनुसार आप यहाँ पर छत्तीसगढ़ के नंबर्स को मेंशन कर सकते हो और इस रिपोर्ट के साथ में छत्तीसगढ़ का भी एक स्कीम्स लेकर चल सकते हो जिसको हम लोग वजन त्यौहार कहते हैं। तो इन दोनों के जरिए हम लोग यहाँ पर छत्तीसगढ़ के आंकड़े को समझ सकते हैं। तो छत्तीसगढ़ में अगर अभी आप प्रेजेंट टाइम पर देखोगे इस रिपोर्ट के हिसाब से कि कुपोषण की स्थिति क्या है, तो आपको मिलेगा यहाँ पर चार लाख बयानबे हजार लगभग छत्तीसगढ़ में बच्चे कुपोषण से ग्रसित हैं पूरे छत्तीसगढ़ में। आप इसे लगभग पाँच लाख लिख सकते हो, अगर पूरा प्रॉपर जो डेटा है आप याद नहीं रख पा रहे हो तो इसे लगभग पाँच लाख रख सकते हो, लेकिन अगर याद रख सकते हो तो चार लाख बयानबे हजार आप इसे याद रखना। ये पूरे छत्तीसगढ़ में कुपोषण के नंबर हैं। ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखना ना कि नेशनल को आप लोग यूज कर रहे हो लेकिन छत्तीसगढ़ पे फोकस ज्यादा रखना। ठीक है, नेशनल को यूज करने का मतलब यहाँ पर यही हो गया कि नेशनल के कंपैरिजन में हम छत्तीसगढ़ को वहां पर रख सकें, तो इसीलिए छत्तीसगढ़ पे फोकस ज्यादा रखना और छत्तीसगढ़ को ज्यादा ब्रीफ में डिस्कस करना। ये टोटल नंबर हो गए छत्तीसगढ़ में कुपोषण की स्थिति किस प्रकार से, लगभग पांच लाख मैंने बता दिया। अब यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना कि आप कुछ डिस्ट्रिक्ट वाइज भी यहाँ पर डिवाइड कर दो, जैसे कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के अनुसार छत्तीसगढ़ में बिलासपुर में सबसे ज्यादा कुपोषण की समस्या है। ठीक है, बिलासपुर में लगभग पैंतीस हजार बच्चे जो हैं वो कुपोषण से ग्रसित हैं। सब लगभग में लिखना ना, क्योंकि जो डाटा रहते हैं ना चौंतीस हज़ार नौ सौ कुछ है, वो आप लोग याद नहीं रख पाओगे, तो इसीलिए हमेशा लगभग में याद रखो, और अगर एक्चुअल डेटा याद रख सकते हो तो ये बहुत अच्छी बात है। ठीक है, दूसरे नंबर पे आ जाता है आपका राजनांदगांव। राजनांदगांव में जो है कुपोषण के से ग्रसित बच्चों की संख्या लगभग तैंतीस हज़ार। इसके बाद तीसरे नंबर पे आ जाता है आपका बालोदा बाजार। ये सारे जो आपका डायनेमिक पार्ट में मेंशन कर रहा हूँ ना, ये मैगजीन वाले आर्टिकल में मैंने लिखा है, उसको आप लोग वहाँ पर एक बार ध्यान से पढ़ लीजिएगा। आपको यहाँ पर बालोदा बाजार में लगभग उनतीस हज़ार डेटा मिल जाएगा। इसके अलावा रायगढ़ में लगभग चौबीस हज़ार बच्चे कुपोषण से ग्रसित हैं और रायपुर में लगभग अट्ठाईस हज़ार बच्चे जो हैं कुपोषण से ग्रसित हैं। और अगर हम टोटल परसेंटेज की बात करें तो छत्तीसगढ़ में कुपोषण की जो समस्या है वो लगभग 37.7% है। अगर इस नंबर को आप लोग याद रख सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो यहाँ पर आप लगभग 38% लिख सकते हो। ठीक, और इस टोटल नंबर में यानी कि 37.7% में से 44% जो है वो सबसे ज़्यादा आदिवासी बच्चे जो हैं कुपोषण से ग्रसित हैं। इस बात को ध्यान रखिएगा और आगे हम लोग यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, तो ये नंबर्स याद रखिएगा 44% आदिवासी वाला, ये आपको कैसे आगे यूज़ करना है ये मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर इंडिया में और छत्तीसगढ़ में कुपोषण की सिचुएशन किस प्रकार से आप यहाँ पर इस चीज़ को मेंशन कर सकते हो। यहाँ पर आप लोग नंबर भी मेंशन कर सकते हो कि भारत में कितनी जो जनसंख्या है वो कुपोषण से ग्रसित है। यहाँ पर एक लाइन में और इस चीज़ को भी मेंशन कर सकते हो कि वर्ल्ड में जितने भी बच्चे कुपोषण से ग्रसित है ना, उसका 31% जो है कुपोषण की समस्या सबसे ज़्यादा भारत में है। तो इस चीज़ को भी आप लोग वहाँ पर मेंशन कर सकते हो। ठीक है, अब इसमें इंडिया और छत्तीसगढ़ के सिचुएशन जब आप बता दोगे तो इसके आगे आप क्या बढ़ोगे, इफेक्ट्स की तरफ बढ़ोगे, यानी कि आपका मिडिल स्ट्रक्चर का अब सेकंड पार्ट जो होगा वो प्रभाव होगा कि कुपोषण किस तरह से हमारे देश को प्रभावित कर रहा है या कुपोषण जो है किस तरह से हमारे छत्तीसगढ़ को प्रभावित कर रहा है। तो इसके प्रभाव किस तरह से हो सकते हैं, अब सोचकर देखो, इसका प्रभाव तीन तरीके से हो सकते हैं। पहला सोशल, दूसरा हो सकता है आपका ह्यूमन और तीसरा हो सकता है आपका इकोनॉमिकल। ये तीन तरह से इफेक्ट्स कुपोषण जो है हमारे देश को दे रहा है, यानी कि प्रभावित कर रहा है। अब यहाँ पर क्या आप मेंशन करोगे, एक वर्ल्ड बैंक का रिपोर्ट आया था हाल ही में, वर्ल्ड बैंक ने इस रिपोर्ट को रिलीज किया था और इस रिपोर्ट में बताया सिर्फ 2012 में भारत को तिरपन दशमलव आठ अरब डॉलर इतने का नुकसान सिर्फ भारत में हुआ कुपोषण की समस्या से। समझ रहे हो ना, 2012 में ये वर्ल्ड बैंक कह रहा है 2012 में भारत को तिरपन दशमलव आठ अरब डॉलर का नुकसान कुपोषण की वजह से हुआ। हालांकि ये रिपोर्ट हाल ही का है, लेकिन ये आंकड़ा आपको 2012 का वर्ल्ड बैंक ने बताया है, तो आप इस चीज़ को मेंशन कर सकते हो। ठीक, इसके अलावा ह्यूमन और सोशल इफेक्ट किस प्रकार से डाल रहा है आपका कुपोषण की जो समस्या है, आप इस चीज़ को यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। इस चीज़ में आप ये चीज़ को मेंशन कर सकते हो कि पूरे देश में 1.04 मिलियन अगर जीरो से पाँच वर्ष तक के बच्चों की मौत होती है तो इसमें से 66 परसेंट जो है मौतें किस वजह से हो रही है, कुपोषण की वजह से हो रही है। और इसमें एक अग्रणी राज्यों की कैटेगरी में आपका छत्तीसगढ़ राज्य भी स्थित है, जो कि टॉप फाइव स्टेट्स में आता है। ठीक, तो इस बात को आप लोग यहाँ पर मेंशन कर सकते हो कि सोशल और ह्यूमन इफेक्ट्स किस प्रकार से डाल रहा है वहाँ पर कुपोषण की समस्या। तो इस चीज़ को आप लोग यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर सकते हो। सिर्फ मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ, इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो। ठीक है, क्योंकि लिखने का सबका तरीका अलग-अलग होता है, बस मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि आप किस तरह से इसे फ्रेम कर सकते हो। अब इसके बाद जब इफेक्ट्स लिख लोगे कि किस तरह से कुपोषण जो है आज के समाज को प्रभावित कर रहा है या फिर आज की अर्थव्यवस्था को प्रभावित कर रहा है, उसके बाद अब अगले पॉइंट पर क्या आ जाओगे। हमारा मिडिल स्ट्रक्चर में चौथा पार्ट क्या था, सरकार के प्रयास। भूलना मत है, माइंड में हमेशा माइंड मैप की तरह इसको रखा करो फ्रेमिंग को, क्योंकि जब आप फ्रेमिंग भूल जाओगे ना तो वहां पर दिक्कत हो सकता है। तो इसके बाद आ, तीसरा पार्ट था हमारा सरकार के प्रयास। अब यहाँ पर सरकार के प्रयास में आपको गवर्नमेंट्स के स्कीम्स लिखने हैं, नेशनल गवर्नमेंट के स्कीम्स इंट्रोड्यूस करना है, छत्तीसगढ़ के स्कीम्स को लिखना है। तो कुछ कुछ स्कीम्स के आप लोगों को मैं यहाँ पर एग्जांपल दे देता हूँ। अगर नेशनल लेवल पे आप लोग स्कीम्स वहाँ पर लिख रहे हो तो सबसे पहले पोषण अभियान को वहाँ पर लिखो, राष्ट्रीय पोषण मिशन को। इस मिशन को शुरू किया गया था मार्च 2018 में। इस मिशन का जो लक्ष्य था, कुपोषण का जो परसेंटेज है वर्ष 2022 तक पच्चीस परसेंट तक लेकर आना है। इंडिया में भी 2015 और 16 के हिसाब से कुपोषण की परसेंटेज कितना था, 38.8 परसेंट, और आ, सरकार का दावा है कि 2018 तक ये कितना पहुंच चुका है, 31 परसेंट पहुंच चुका है। तो 31 परसेंट से डाउन करके इसे 2022 तक 25 परसेंट लेकर आना है, ये राष्ट्रीय पोषण मिशन अभियान का जो है वो टारगेट है। ठीक, इसके अलावा राष्ट्रीय पोषण मिशन जो है स्टार्टिंग दौर में छत्तीसगढ़ के सिर्फ 15 जिलों को शामिल किया गया था। उसके बाद 2018 और 19 में छत्तीसगढ़ के 15 जिलों को और शामिल कर दिया गया। तो राष्ट्रीय पोषण मिशन अभी प्रेजेंट टाइम पर छत्तीसगढ़ के सारे जिलों में वहां पर लागू है। इसके अलावा और नेशनल स्कीम्स क्या क्या है, मिशन इंद्रधनुष है, इसके अलावा आंगनबाड़ी कार्यक्रम है, इसके अलावा और क्या लिख सकते हो, फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 को यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। ठीक, नेशनल स्कीम्स जितने भी हैं वो छत्तीसगढ़ में भी तो इंप्लीमेंट है ना, इसलिए नेशनल स्कीम्स यहाँ पर इंट्रोड्यूस करना। इसके अलावा जब आप छत्तीसगढ़ के स्कीम्स लिखोगे तो सबसे पहले वहाँ पर क्या मेंशन करोगे, रिसेंट में सबसे ज़्यादा न्यूज़ में कौन सा रहा, सुपोषण अभियान, जो कि 2 अक्टूबर 2019 से पूरे प्रदेश भर में लागू हुआ। और छत्तीसगढ़ सरकार ने भी टारगेट रखा है कि आने वाले तीन वर्षों में यानी कि वर्ष 2022 तक जो छत्तीसगढ़ में कुपोषण की समस्या है कितना परसेंट है अभी, 37.7% है ना, उसे कम करके 25% तक लेकर आया जाए। ये छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट का भी तीन साल का टारगेट है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ में कुपोषण की समस्या खत्म करने के लिए और बहुत सारे स्कीम्स चल रहे हैं, जैसे है सुपोषण चौपाल है, महतारी जतन योजना है, वजन त्यौहार है, मुख्यमंत्री अमृत योजना है, पूरक पोषण आहार कार्यक्रम, और भी बहुत सारे अगर इस छत्तीसगढ़ के स्कीम्स हैं तो आप लोग वहाँ पर बिल्कुल इंट्रोड्यूस कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें सरकार के पहल में लिख सकते हो कि सरकार कुपोषण की समस्या को खत्म करने के लिए क्या-क्या कर रही है। ठीक, अब इसके बाद इसके स्ट्रक्चर में चौथा पार्ट क्या आएगा, मिडिल स्ट्रक्चर में चौथा पार्ट सोचिए क्या होगा। मैंने बताया था ना, रिक्वायरमेंट, आवश्यकता, यानी कि सरकार माल न्यूट्रिशन, कुपोषण को खत्म करने के लिए इतने सारे इनिशिएटिव, इतने सारे स्कीम्स चला रही है, इसके बाद भी आज की जरूरत क्या है कि कुपोषण की समस्या को खत्म किया जा सके। तो रिक्वायरमेंट में आप तीन चीजों को मेंशन करना, social development, human development, economical development. इन तीनों को अगर अचीव करना है और इन तीनों को खत्म करके ही आप अगर एक डेवलप्ड कंट्री बन सकते हो, तो आज की जो प्रेजेंट टाइम पर डिमांड है कि आप इन तीनों चीज़ों को ध्यान में रखो। छत्तीसगढ़ में भी यही तीनों चीज़ें लागू होंगी कि अगर आपको छत्तीसगढ़ को एक पिछड़ा राज्य से उबार कर आप इसे एक विकसित राज्य बनाना चाहते हो तो यहाँ पर माल न्यूट्रिशन को खत्म करना होगा, क्योंकि माल न्यूट्रिशन को जब तक आप खत्म नहीं करोगे आपका सोशल डेवलपमेंट, इकोनॉमिकल डेवलपमेंट या फिर ह्यूमन डेवलपमेंट पॉसिबल नहीं है। तो कुपोषण को खत्म करना सरकार के समक्ष बहुत चैलेंजिंग काम है। तो आज की रिक्वायरमेंट में आप यहाँ पर जितने भी स्कीम्स चलाए जा रहे हैं छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट या नेशनल गवर्नमेंट पे, उसमें किस तरह से सुधार की आवश्यकता है, उसको किस तरह से ग्राउंड पे इंप्लीमेंट किया जा सकता है, ये सारी चीज़ों को मेंशन कर सकते हो। कहने का मतलब ये है कि इनडायरेक्टली आप गवर्नमेंट को सुझाव दे सकते हो ओन ओपिनियन के साथ में, फैक्ट्स के साथ में। ओन ओपिनियन अगर है भी तो वहां पर फैक्ट्स होना बहुत जरूरी है। ये बातें हो गई आपका मिडिल स्ट्रक्चर के। मिडिल स्ट्रक्चर में हमेशा याद रखना हमने कितने तरीके से फ्रेम किया, चार तरीके से किया। पहला क्या था, हमने सबसे पहले इंडिया के हिसाब से छत्तीसगढ़ की सिचुएशन बताई। दूसरा, हमने इफेक्ट्स बताए कि कुपोषण किस प्रकार से आज के समाज को या फिर आज के इकोनॉमी को किस प्रकार से प्रभावित कर रहा है। तीसरा क्या था, सरकार के प्रयास, यानी कि सरकार की तरफ से कौन-कौन से स्कीम्स या फिर कौन-कौन से इनिशिएटिव चलाए जा रहे हैं जिससे कुपोषण की समस्या को खत्म किया जा सके। और चौथा पार्ट में हमने आवश्यकता को डाला। समझ रहे हो, पूरा एकदम प्रॉपर इस चीज को यहां पर मेंशन करते जा रहा है। एक बात समझिएगा, ये टॉपिक एक ऐसा टॉपिक है ना, आप लोगों के मन में इतनी सारी चीजें लिखने को आ रही होंगी ना, लेकिन सोच रहे होगे कि क्या लिखूं, कैसे लिखूं, कौन सा चीज छूट जाएगा, कौन सा चीज को मेंशन कर दूंगा। चल रहा है ना मन में डाउट कि ये ऐसा टॉपिक है जिस पर आप बहुत सारे लोग बहुत कुछ लिख सकते हो, लेकिन एक सटीक वे में कैसे लिखा जा सकता है, हर चीज मतलब जितना चीज इंपॉर्टेंट चीज है सारी चीजें मेंशन भी हो जाए और एक प्रॉपर वे में भी हो, तो उसका सबसे बेहतर तरीका क्या है, फ्रेमिंग। हर टॉपिक को एक बेहतर तरीके से लिखने के लिए फ्रेमिंग बहुत जरूरी होता है, तो इसलिए फ्रेमिंग पे आप लोगों का फोकस बहुत अच्छे से होना चाहिए। ठीक, अब यहाँ पर इंट्रोडक्शन खत्म, मिडिल स्ट्रक्चर खत्म बहुत बेहतर तरीके से, अब बच गया हमारा कंक्लूजन। हमेशा एक बात ध्यान रखना, कंक्लूजन के स्टार्टिंग में या तो कंक्लूजन के एंड में एक कोट बहुत अट्रैक्टिव वहां पर आप यूज कर सकते हो। अब दोनों जगह आप यूज मत कर लेना, कहीं एक जगह, या तो स्टार्टिंग में या तो एंडिंग में आप वहां पर एक कोट बहुत अच्छा सा यूज कर सकते हो। गूगल सर्च कर लेना, बहुत सारे माल न्यूट्रिशन से रिलेटेड आपको कोट मिल जाएंगे। या फिर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से कोई स्टेटमेंट आता है ना, तो एक दो लाइन का अगर स्टेटमेंट है और लगता है कि आपको बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है तो आप उसको बिल्कुल वहाँ पर मेंशन कर सकते हो। या फिर अभी यूनाइटेड नेशन का जो चौहत्तरवां अधिवेशन चल रहा था, वार्षिक अधिवेशन, उसमें भी अगर कुपोषण की समस्या से रिलेटेड कुछ आपको कोट मिल जाते हैं तो वहाँ पर बिल्कुल मेंशन कर सकते हो। ठीक, अब यहाँ पर कंक्लूजन, कंक्लूजन में समझिए कि आपने मिडिल स्ट्रक्चर में क्या-क्या चीज़ें वहां पर डाली, ठीक, क्योंकि कंक्लूजन आप अगर इस टॉपिक का दे रहे हो तो आपका इस टॉपिक का पूरा एनालिसिस कहाँ हुआ है, मिडिल स्ट्रक्चर में हुआ है। तो आप मिडिल स्ट्रक्चर को यहां पर समझो और एक ओन ओपिनियन बनाओ फैक्ट्स के साथ में। मिडिल स्ट्रक्चर में आपने क्या बताया? मिडिल स्ट्रक्चर में आपने बताया कि छत्तीसगढ़ में कुपोषण की समस्या किस तरह से है। मिडिल स्ट्रक्चर में आपने बताया कि कुपोषण की समस्या को खत्म करने के लिए सरकार के द्वारा कौन-कौन से पहले की जा रही है। मिडिल स्ट्रक्चर में आपने बताया किस तरह से देश के विकास या फिर किस तरह से राज्य के विकास में कुपोषण की समस्या बाधा डाल रही है और किस तरह से अभी प्रेजेंट टाइम पर आवश्यकता है। ये सारी चीज़ें आपने इसमें डिस्कस किया। अब कंक्लूजन इन्हीं के आधार पे होगा। जितनी चीज़ों को आपने मिडिल स्ट्रक्चर में मेंशन किया उतनी चीज़ों का एक सारांश यानी कि छोटा सा इसका कंक्लूजन आप यहां पर रखिए। बताइए कि छत्तीसगढ़ में अगर आज के टाइम पर, प्रेजेंट टाइम पर 37.7% आ, कुपोषण की समस्या है और पूरे देश में छत्तीसगढ़ आज सातवें स्थान पर है, हालांकि दूसरे स्थान से सातवें स्थान पर पहुंचा है 10 वर्षों में, वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन छत्तीसगढ़ को और अधिक सुधार की आवश्यकता है। अगर राज्य को विकसित करना है या फिर राज्य को आगे बढ़ाना है तो कुपोषण की समस्या को खत्म करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी एक समस्या क्या है पता है कि 37.7% में से 44% जो कुपोषण की समस्या है वो आदिवासियों में है। तो ये सबसे ज़्यादा नंबर्स क्यों हैं? ये नंबर्स इसलिए हैं कि आदिवासी क्षेत्रों में सरकार के जितने भी स्कीम्स हैं या सरकार के जितने भी इनिशिएटिव हैं वो सही तरीके से ग्राउंड लेवल पर नहीं पहुंच पा रहा है या सही तरीकों से इनको फ़ायदा नहीं मिल पा रहा है। तो यही एक वजह है कि छत्तीसगढ़ के आज आदिवासी एरिया में कुपोषण की समस्या बहुत ज़्यादा है और इन्हीं आदिवासी नंबर की वजह से यानी कि 44% को आप कवर नहीं कर पा रहे हो, इसीलिए छत्तीसगढ़ में 37.7% कुपोषण की समस्या है। तो टारगेट क्या होना चाहिए? सबसे पहले इन्हें होना चाहिए कि इन्हें आप किस तरह से गवर्नमेंट के इनिशिएटिव या फिर गवर्नमेंट के स्कीम्स को फ़ायदा दिला सकते हो, तो ग्राउंड लेवल पर किस तरह से वर्क होना चाहिए, ये सारी चीज़ों को आप कंक्लूजन में वहाँ पर मेंशन कर सकते हो। कहने का मतलब है ओन ओपिनियन रखो इस टॉपिक का कंक्लूजन पे। इसमें आप गवर्नमेंट्स के स्कीम्स को ग्राउंड लेवल पे कैसे इंप्लीमेंट किया जाए, सारी चीज़ों को मेंशन कर सकते हो। तो कहने का मतलब यह है टोटल फैक्ट्स के आधार पर, ये पूरे मिडिल स्ट्रक्चर के आधार पर आप यहाँ पर ओन ओपिनियन के साथ में कंक्लूजन रख सकते हो एक बेहतर तरीके से। ठीक है, तो ये था हमारा इसका फ्रेमिंग इस टॉपिक का छत्तीसगढ़ के तीसरे वीक का, जिसमें हमने छत्तीसगढ़ में कुपोषण की समस्या और सरकार के प्रयास पर देखा। इसके अलावा एक बात समझिएगा, जितने लोगों ने भी प्रयास किया था या जितने लोगों ने भी अच्छा लेख लिखा है ना, उन सब में मैं एक चीज़ देख रहा था, सबके पास में फैक्ट्स बहुत अच्छे अच्छे थे, सबके पास में नॉलेज बहुत अच्छा अच्छा था। कहीं कहीं पढ़ते समय ऐसा लगा ना कि वो कुछ लिखना चाह रहे हैं पर उसको शब्दों में उतार नहीं पा रहे हैं, और ये जनरली हर किसी के साथ में होता है। आपको पता होता है कि मुझे ये पता है, लेकिन उसको कॉपी में कैसे उतारे ये आपको उस वक्त वर्ड नहीं मिल पाता है। तो टोटल कहने का मतलब ये है कि आप में शब्दों का ज्ञान जो होना चाहिए उसकी कमी है, और उत्तर लेखन में ये बहुत ज़रूरी होता है कि आपके पास में शब्दों का ज्ञान हो, क्योंकि जब तक शब्दों का ज्ञान नहीं रहेगा ना आपके पास में डायनेमिक फैक्ट्स या स्टैटिक फैक्ट्स जितने भी हो आप उसको सही तरीके से नहीं उतार सकते, और सही तरीके से नहीं उतारने की वजह से ही वो थोड़ा सा आपका आंसर राइटिंग जो है ना वो कमज़ोर हो जाता है। तो इसीलिए आप बोलोगे कि शब्दों का ज्ञान कहाँ से आएगा, तो शब्दों का ज्ञान का सबसे पहला तरीका ये है कि अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो कुछ और सुझाव तो नहीं दूंगा, बस इतना दूंगा कि आप न्यूज़पेपर्स पढ़ो। न्यूज़पेपर्स पढ़ने का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि आप सिर्फ और सिर्फ करंट को अपडेट करने के लिए, डायनेमिक पार्ट को अपडेट करने के लिए आप न्यूज़पेपर्स पढ़ रहे हो। हिंदी मीडियम को हो तो एक अच्छा सा हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ो, इंग्लिश मीडियम के हो तो एक अच्छा सा इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ो, एडिटोरियल पढ़ो, वहाँ से आपको शब्दों का ज्ञान होगा। ठीक, ये पहला तरीका हो गया। दूसरा तरीका ये है कि जितने भी डिस्कशन Community पे टॉपिक दिए जा रहे हैं ना, आप उसको बार-बार लिखो। लिखने से क्या होगा, क्वेश्चंस बहुत सारे अटेम्प्ट्स करने से क्या होता है पता है, आपका हाथ खुलते जाएगा, शब्दों का ज्ञान आपके माइंड में जो है वो बार-बार आते जाएंगे, नए-नए शब्द आते जाएंगे, तो उस तरीके से आप जो है वो बेहतर होते जाओगे। तो शब्दों का ज्ञान प्रयास से ही आएगा, मेहनत से ही आएगा, तो आप बार-बार मेहनत करते चलो। और एक बात हमेशा जिन लोगों ने बहुत अच्छा लेख लिखा है ना, उन लोगों के लिए एक मेरा सुझाव है कि आप लोग को हो सकता है बहुत अच्छा कमेंट मिला होगा, लेकिन आप लोग ज़्यादा खुश मत होइएगा। खुश ना होने का मतलब ये नहीं है कि मैं आपका मोराल डाउन कर रहा हूँ। कहने का मतलब ये है कि एक बात मेरा हमेशा ध्यान रखना, इस दुनिया में कुछ भी परफेक्ट नहीं होता, ठीक है, कुछ भी परफेक्ट नहीं होता। हर एक चीज़ ऐसा है जिसमें सुधार करके उसे और बेहतर बनाया जा सकता है। तो आप लोग बार-बार प्रयास कीजिए और उस चीज़ को और बेहतर करने का कोशिश कीजिए, ठीक है, क्योंकि जितनी बार, जितनी बार प्रयास करोगे ना, वो चीज़ें उतनी बेहतर होती जाएंगी। तो इस तरह से आप लोग बार-बार प्रयास कीजिए, बेहतर होता जाएगा। और अगर किसी टारगेट को अचीव करना है, अगर सच में डिप्टी कलेक्टर बनना है ना, तो आपको मेहनत तो करना पड़ेगा और मेहनत से ही आपको सब कुछ मिलेगा, ठीक है। तो इसके अलावा इससे अपडेट रहने के लिए या डिस्कशन Community से हमेशा अपडेटेड रहने के लिए आप लोग Telegram Channel से जुड़ जाइएगा। इसके अलावा ये रहा आपका, अ, चौथे वीक का टॉपिक, छत्तीसगढ़ इशूज़ का चौथे वीक का टॉपिक हो जाएगा। इसके अलावा नेशनल वीक का आपका तीसरे वीक का टॉपिक हो जाएगा। रात से ये एक्टिव हो जाएगा, तो आप लोग वहां पर जाकर इस टॉपिक पे भी वहां अटेम्प्ट कर सकते हो। और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो दोस्तों तक शेयर करो। दोस्तों भी, दोस्त लोग भी वहां पर आएंगे ना, आपके वहां पर अपना पोस्ट रखेंगे तो उनके पोस्ट को भी आप लोग पढ़ सकते हो, उन पर कमेंट भी कर सकते हो, उनकी कमियां भी निकाल सकते हो। तो इस तरह से आप लोग डिस्कशन Community से जुड़े रहिएगा और अपने दोस्तों को भी जोड़ने का कोशिश कीजिएगा। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.
C cgpsc की संपूर्ण तैयारी के लिए competition Community के YouTube Channel को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।